जय हिंद, वंदे मातरम। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel AVTAR STUDY 7054 में। मैं पाल प्रवीण, आज के वीडियो में बात करेंगे Samvidhan ke bhag. आज का टॉपिक आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो के माध्यम से टॉप ट्वेंटी प्रश्न कवर करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आप सभी लोग वीडियो को पूरा जरूर देखें। और आइए शुरुआत करते हैं आज की शानदार क्लास के साथ। आज का पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान को कितने भागों में विभाजित किया गया है? क्वेश्चन नंबर वन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप सभी लोग इस प्रश्न को स्टार बना करके नोट करिएगा। भारतीय संविधान को कितने भागों में विभाजित किया गया है? राइट आंसर है साथियों इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, संविधान को 25 भागों में विभाजित किया गया है, आपने इसको नोट करना है। ठीक है, इससे पहले भागों की संख्या 22 थी, आपने इस पॉइंट को भी नोट करना है। Important Point यहाँ से जानते हैं, भारतीय संविधान में वर्तमान समय में केवल 448 अनुच्छेद तथा 12 अनुसूचियां हैं और ये 25 भागों में विभाजित है, परंतु इसके निर्माण के समय मूल संविधान में तीन सौ पचानवे अनुच्छेद जो 22 भागों में विभाजित थे। इसमें कुल 8 अनुसूचियां थीं। इस पॉइंट को भी आपने नोट करना है, बहुत ही Important Point है। अगला ऑप्शन है, संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? बहुत ही Important Point है, आपसे पूछा गया है संविधान के किस भाग में संविधान के संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। साथियों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। इस वीडियो के माध्यम से 20 महत्वपूर्ण प्रश्न कवर करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? राइट आंसर है साथियों इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, भाग 20 में, भाग 20 में संविधान के संशोधन की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। Important Point यहाँ से जानते हैं, भारतीय संविधान का संशोधन भारत के संविधान में परिवर्तन करने की प्रक्रिया, इस तरह के परिवर्तन भारत की संसद के द्वारा किए जाते हैं। इस प्रक्रिया का विवरण संविधान के लेख यानी अनुच्छेद 368 भाग 22 में बताया गया। अनुच्छेद में अगर देखें तो अनुच्छेद 368 में, ठीक है, 368 में बताया गया है संविधान में संशोधन की प्रक्रिया के बारे में। अगला ऑप्शन है, संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान दिए गए हैं? बहुत ही Important Point है, संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान दिए गए हैं? राइट ऑप्शन है, ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, भाग 9 में पंचायती राज व्यवस्था के बारे में भाग 9 में बताया गया है, आपने इस पॉइंट को नोट करना है। Important Point यहाँ से जानते हैं, पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान भाग 9 में अनुसूची थर्ड में प्रमुख संवैधानिक पदाधिकारियों द्वारा ग्रहण की जाने वाली शपथ एवं प्रतिज्ञा का प्रारूप तथा अनुसूची 4 के ए में विभिन्न राज्यों के लिए राज्यसभा में सीटों का आवंटन वर्णित किया गया है। अपने इस पॉइंट को नोट करना है।
अगला ऑप्शन है, संविधान के किस भाग में अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंधों के प्रावधान हैं? इसको आप नोट करेंगे, संविधान के किस भाग में अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंधों के प्रावधान दिए गए हैं, किस भाग में बताया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भाग 21 में बताया गया है। इस पॉइंट को आप नोट करेंगे, बहुत ही Important Point है आपके एग्जाम के लिए। और जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो सभी लोग वीडियो को भी शेयर कर देंगे। Important Point यहाँ से जानते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 जवाहरलाल नेहरू के विशेष हस्तक्षेप से तैयार किया गया था, जिसमें यह संविधान में अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध संबंधी भाग के रूप में संविधान भाग, Samvidhan ke bhag 21 में इसको सम्मिलित किया गया है। अगला ऑप्शन है, भारतीय संविधान के किस भाग में तीनों सोपानों में पंचायत बनाने की परिकल्पना की गई है? तीनों सोपानों में पंचायत बनाने की परिकल्पना किसमें की गई, यानी किस भाग में तीनों पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भाग 9। आपने इसको नोट करना है, बहुत ही Important Point है आपके एग्जाम के लिए, आप सभी लोग इनको नोट करके चलेंगे। ठीक है, इस पॉइंट को आप नोट करेंगे। भारतीय संविधान के किस भाग में नगर पालिकाओं से संबंधित प्रावधान है, यानी संविधान के किस भाग में नगर पालिकाओं के बारे में जो प्रावधान दिए गए हैं, जो नियम बताए गए हैं साथियों, नगर पालिका से जुड़े वह किस भाग में दिए गए हैं? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, इस पॉइंट को आप नोट करेंगे। भाग 9 के ए में, यानी 9 के ए में नगर पालिकाओं से संबंधित प्रावधानों को बताया गया है, आपने इस पॉइंट को नोट करना है। Important Point यहाँ से जानते हैं, भारतीय संविधान के भाग 9 के ए में यानी अनुच्छेद 243 से 243 से जेड जी में नगर पालिकाओं से संबंधित प्रावधानों को बताया गया है। संविधान के किस भाग में नीति निदेशक तत्वों का उल्लेख किया गया है? बहुत ही Important Point है आपके एग्जाम के लिए, आप सभी लोग इनको नोट करके चलिएगा। संविधान की अगर बात करें, संविधान कब बनकर तैयार हुआ था, तो 26 नवंबर सन उन्नीस सौ उनचास को संविधान बनकर तैयार हो गया था, लेकिन दो माह बाद उसको लागू किया गया था, यानी 26 जनवरी सन 1950 को संविधान को पूर्ण रूप से लागू कर दिया गया था। संविधान के किस भाग में नीति निदेशक तत्वों का उल्लेख किया गया है? राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी, चतुर्थ यानी चौथे भाग में संविधान के नीति निदेशक तत्वों का उल्लेख किया गया है। आपने इसको नोट करना है। Important Point यहाँ से जानते हैं, संविधान की मूल कृति में संविधान के चतुर्थ भाग में अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक राज्य के नीति निदेशक तत्वों का उल्लेख किया गया है। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत कल्याणकारी राज्य की स्थापना करते हैं। ये नागरिकों के प्रति राज्य के सकारात्मक दायित्व, नीति निर्देशक तथा न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है। इनके पीछे कुछ कानून की शक्ति ना होकर केवल राजनैतिक तथा नैतिक शक्ति है। आपने इसको नोट करना है।
अगला ऑप्शन है, Samvidhan ke bhag में, यानी Samvidhan ke bhag में निम्न में से किसका वर्णन है? यानी जो Samvidhan ke bhag दिए गए हैं निम्न में से इनमें किनका वर्णन किया गया है? संघ और उसका राज्य क्षेत्र, नागरिकता, मूल अधिकार, राज्य के नीति निदेशक तत्व। तो साथियों इनमें से किसका वर्णन किया गया है? राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए, संघ और उसका राज्य क्षेत्र। इस प्रश्न का राइट आंसर संघ और उसका राज्य क्षेत्र। Important Point यहाँ से जानते हैं, Samvidhan ke bhag के तहत अनुच्छेद चार तक में संघ और उसके राज्य क्षेत्र का वर्णन किया गया है। अगला ऑप्शन है, संविधान के किस भाग में मूल अधिकार का उल्लेख मिलता है? बहुत ही Important Point है, संविधान के किस भाग में मूल अधिकार का उल्लेख मिलता है, यानी किस भाग में मूल अधिकार का उल्लेख किया गया है? राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए, भाग तीन में। ठीक है, भाग तीन में मूल अधिकार का उल्लेख किया गया है। आप इस पॉइंट को नोट करना है। Important Point यहाँ से जानते हैं, Samvidhan ke bhag तीन में अनुच्छेद बारह से अनुच्छेद पैंतीस के अंतर्गत मूल अधिकारों का वर्णन है और संविधान में यह व्यवस्था भी की गई है कि इनमें संशोधन भी हो सकता है तथा राष्ट्रीय आपात के दौरान जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार को छोड़कर अन्य मौलिक अधिकारों को स्थगित कर दिया जाएगा। अगला ऑप्शन है, भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्यों का विवरण संविधान के किस भाग में दिया गया है? भारतीय संविधान, भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्यों का विवरण संविधान के किस भाग में दिया गया है? बहुत ही Important Point है, आप इसको नोट करिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो प्लीज़ सभी लोग वीडियो को भी शेयर कर देंगे। राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी, भाग चार के काम है। ठीक है, भाग चार के काम में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्यों का विवरण दिया गया है। Important Point यहाँ से जानते हैं, भारतीय संविधान में सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा एक नया भाग चार का का अंततः स्थापित किया गया। भाग चार के का के अनुच्छेद इक्यावन के का में मूल कर्तव्यों के मूल कर्तव्यों के संबंध में उपबंध किए गए हैं। अगला ऑप्शन है, भारत के संविधान का आठवां भाग डैश से संबंधित है। ठीक है, बहुत Important Point है, भारत के संविधान का आठ भाग आठ डैश से संबंधित है, यानी भाग जो आठ है वह किससे संबंधित है? राइट आंसर है साथियों इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, केंद्र शासित प्रदेशों से। बस संविधान को जो भाग आठ है इसमें केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताया गया है। Important Point यहाँ से जानते हैं, केंद्र शासित प्रदेश भारत के संविधान के भाग आठ के अंतर्गत आते हैं। भारत के संविधान के भाग आठ में अनुच्छेद तीन सौ उनतालीस से दो सौ बयालीस केंद्र शासित प्रदेशों से संबंधित है। केंद्र शासित प्रदेशों की सूची वन अंडमान निकोबार, सूची टू छत्तीसगढ़, सूची थ्री दमन और दीव और दादरा और नागर नगर हवेली, सूची चार में दिल्ली, सूची पाँच में जम्मू और कश्मीर, सूची छः में लद्दाख, सूची सात में लक्षद्वीप और सूची आठ में पुदुचेरी। हाल ही में संसद ने संविधान के अनुच्छेद 240 में 240 फर्स्ट में संशोधन करके दो केंद्र शासित प्रदेशों को एक में मिला दिया है, जिसे दादरा और नागर हवेली, दादरा और नागर हवेली, इस पॉइंट को आप नोट करेंगे, दादरा और नागर प्रदेश को एक मिला दिया है, जिससे दादरा और नागर हवेली दमन और दीव का केंद्र शासित प्रदेश कहा जाएगा। अगस्त 2019 में संसद ने विधेयक पारित किया जम्मू और कश्मीर यानी पुनर्गठन विधेयक 2019, जिसने जम्मू और कश्मीर को एक राज्य का राज्य का दर्जा हटा दिया है और इसे केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर में एक विधायिका और लद्दाख में बिना विधायिका के रूप में परिवर्तित कर दिया है। बहुत ही Important Point है। अगला ऑप्शन है, संघीय कार्यपालिका की व्यवस्था संविधान के किस भाग में की गई है? बहुत ही Important Point है, आप इसको नोट करेंगे। संघीय कार्यपालिका की व्यवस्था संविधान के किस भाग में की गई है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी भाग पाँच में संघीय कार्यपालिका की व्यवस्था की गई है, आपने इसको नोट करना है। Important Point यहाँ से जानेंगे, संविधान के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख किया गया? बहुत ही Important Point है आपके एग्जाम के लिए। क्वेश्चन नंबर तेरह, संविधान के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, Samvidhan ke bhag दो में नागरिकता के बारे में बताया गया है और भाग जो दो स्टार्ट होता है पाँच से अनुच्छेद ग्यारह तक, यानी अनुच्छेद पाँच से अनुच्छेद ग्यारह तक भाग आपका दो चलता है और इसमें नागरिकता के बारे में बताया गया है। Important Point जानते हैं, संसद नागरिकता के अर्जन हेतु नियम बना सकती है। भारतीय संविधान में नागरिकता का उल्लेख भाग दो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में वर्णित है। नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तों को नियमित करने का अधिकार भारतीय संसद को है। भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 के अनुसार निम्नलिखित निम्नलिखित आधार पर नागरिकता ग्रहण की जा सकती है, जिसमें से पहले नंबर आपका आता है जन्म से नागरिकता मिल जाएगी, वंश परंपरा द्वारा नागरिकता मिल जाएगी, देसीकरण द्वारा नागरिकता प्राप्त हो जाएगी, पंजीकरण द्वारा नागरिकता व भूमि विस्तार के द्वारा भी आपको नागरिकता दी जा सकती है। अगला पॉइंट है, निम्नलिखित में कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? बहुत ही Important Point है, आपको यहाँ पर बताना है कि इनमें से कौन सा एक जो विकल्प है वह सही सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर चौदह, राइट आंसर देंगे सभी लोग। राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी, भारत का महान्यायवादी, इसके बारे में भाग आठ में नहीं बताया गया। इस पॉइंट को आपने नोट करना है, ठीक है, ये सुमेलित नहीं है, इस पॉइंट को आप नोट करेंगे, यही हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर। अगला ऑप्शन है, निम्नलिखित में कौन भारतीय संविधान के अनुसार सही सुमेलित नहीं है? Important Point है, इनमें से कौन भारतीय संविधान के अनुसार सही सुमेलित नहीं है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार बना करके नोट करेंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अधिकरण भाग आपका दस में नहीं बताया गया, ठीक है, ये सुमेलित नहीं, अधिकरण भाग दस में नहीं है, इसको आप नोट करेंगे। Important Point यहाँ से जानते हैं, भाग भाग नौ में पंचायतें, भाग नौ के का में नगर पालिका तथा भाग नौ के खा में शहरी समितियों का वर्णन है, जबकि भाग दस में अनुसूचित जनजाति क्षेत्र का वर्णन है। भाग भाग का में अधिकरण का उल्लेख मिलता है। निम्नलिखित में कौन एक सही सुमेलित नहीं है? बहुत ही Important Point है, आपको यहाँ पर बताना है कि निम्नलिखित में कौन एक सही सुमेलित नहीं है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, संघ राज्य क्षेत्र इस प्रश्न का राइट आंसर है और यही साथियों क्या सही सुमेलित नहीं है। इस पॉइंट को आपने नोट करना है। यहाँ से बात करेंगे साथियों सूची फर्स्ट, क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सम्मिलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कोट से सही उत्तर का चयन कीजिए। यहाँ पर आपको कोट भी बताए गए हैं और आपको बताना है कि इसमें से सही उत्तर क्या होगा। बहुत ही Important Point है आपके एग्जाम के लिए। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं सूची फर्स्ट और सूची सेकेंड, ठीक है। यहाँ पर हम अगर मिलान करेंगे तो आपका जो पहले नंबर भारतीय संविधान का जो उल्लेख है ये भाग किसमें किया गया है, भाग, ठीक है, भाग नौ में किसका उल्लेख मिलता है, तो पंचायतों का उल्लेख मिलता है, इसको आप यहाँ से मिलाएंगे। और आपका भारतीय संविधान के लिए भाग आठ में संघ क्षेत्र का उल्लेख मिलता है, आपका वन में जाएगा। फिर आपका आएगा भारतीय संविधान भाग जो आप चार का ए, ये किसमें मिलता है साथियों, ये आपका मूल कर्तव्य मिलता है, इस पॉइंट को आपने नोट करना है। और आपका नौ का ए, जो भाग नौ का ए है, इसमें के नगर पालिका के बारे में बताया गया है। तो इस प्रकार से हमारा जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आपने इस पॉइंट को नोट करना है, ठीक है। इस तरह से आपको मिलान करना रहेगा, तो आप बिल्कुल ही ना घबराएं, आप वीडियो को पूरा जरूर देखें। संविधान, भारत के संविधान का भाग चार किसके बारे में बताता है, बहुत ही Important Point है। संविधान का जो भाग चार है किसके बारे में बताता है, क्वेश्चन नंबर अठारह, राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत के बारे में बताया गया है भाग चार में, आपने इसको नोट करना है। Important Point यहाँ से जानते हैं, संविधान की मूल कृति में संविधान के चतुर्थ भाग में अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक के राज्य के नीति निदेशक तत्वों का उल्लेख किया गया है। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत कल्याणकारी राज्य की स्थापना करते हैं। इन नागरिकों के प्रति राज्य के सकारात्मक दायित्व, नीतियों, निर्देशों, तत्व न्यायालय द्वारा परिवर्तित नहीं है। इनके पीछे कानून की शक्ति न होकर केवल राजनैतिक अनैतिक शक्ति भी है। इस पॉइंट को आपने नोट करना है। संविधान के किस भाग में अस्थायी, संक्रमणकालीन और विशेष उपबंधों के प्रावधान दिए गए हैं? सही आंसर इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी, भाग 21 में इस पॉइंट को आपने नोट करना है। बहुत ही Important Point है आपके एग्जाम के लिए। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 जवाहरलाल नेहरू के विशेष हस्तक्षेप से तैयार किया गया था, जिसमें यह संविधान में अस्थायी, संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध संबंधी भाग के रूप में Samvidhan ke bhag 21 में सम्मिलित किया गया था।
अगला ऑप्शन है, संविधान के किस भाग में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है? बहुत ही Important Point है, स्टार बना करके इसको नोट करिएगा। किस भाग में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चतुर्थ भाग में नहीं, संविधान के चौथे भाग में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है। आपने इस पॉइंट को नोट करना है, बहुत ही Important Point है आपके एग्जाम के लिए। साथियों, इस वीडियो के माध्यम से हमने 20 महत्वपूर्ण प्रश्न कवर किए हैं, ठीक है। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को शेयर जरूर करें। यहाँ से Important Point भी जान लेते हैं। संविधान की मूल कृति में संविधान के चतुर्थ भाग में अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक के राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत कल्याणकारी राज्य की स्थापना करते हैं। इन नागरिकों के प्रति राज्य के सकारात्मक दायित्व यानी नीति नीति निदेशक तत्व न्यायालय द्वारा परिवर्तित नहीं है। इनके पीछे कानून की शक्ति न होकर केवल राजनैतिक तथा नैतिक शक्ति भी है। इस पॉइंट को आपने नोट करना है। इस वीडियो के माध्यम से 20 महत्वपूर्ण प्रश्न कवर किए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। कमेंट करके हमको जरूर बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।